नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सपने में कई बार ऐसी चीज़ें हम देखते हैं जो हम सोचते भी नहीं। वैसे तो सपने अक्सर ऐसे ही आते हैं जिसके बारे में कहीं ना कहीं हम सोचते हैं या हमारे चीज़ों से जुड़ी होती है, लेकिन जब मृत परिजन आपके सपने में आने लगे तो उनका आना शुभ या अशुभ, आखिर क्या कनेक्शन है आपका उनसे, वो क्या कहना चाहते हैं आपसे? तो आज हम कुछ खास बातें करेंगे। देखिए, काम धंधे से थक हार कर जब आप रात में चैन की नींद सोना चाहते हैं और कुछ ऐसी घटनाएँ जो आपके आसपास घूमती है वो आपके दिमाग के तरंगों से जुड़ जाती है और फिर आप स्वप्न देखते हैं। स्वप्न वैसे तो कई बार हम ऐसी चीज़ों को देख लेते हैं जो हमें आने वाले वक्त के बारे में बतला ही देता है। कई बार हमें सपने में दूसरी दुनिया का आभास होने लगता है। कुछ सपने याद रहते हैं और कुछ याद ही नहीं रहते। कुछ सपने देखकर हम खुश होते हैं और कुछ को देखकर डर जाते हैं। तो चलिए आज जानते हैं कि रामायण में जब हनुमान जी ने लंका दहन किया था तो उससे ठीक पहले त्रिजटा को सपने में यह दिखाई दिया था कि एक बानर लंका के ऊपर उड़ रहा है और पूरी लंका जल रही है। तो हर एक सपने के पीछे एक गहरा अर्थ छुपा होता है। सपने में मरे हुए व्यक्ति आते हैं जिसका आना खास संदेश देता है। अब कोई खास व्यक्ति है, उनका देहांत हो चुका है और घर के किसी व्यक्ति के सपने में, आपके ही सपने में वो बार-बार दिखते हैं, चाहे वो कोई भी हो, पुरुष हो। तो इसका मतलब है, अब जैसे कि मान लेते हैं आपके घर के कोई मृत व्यक्ति हैं जो पुरुष है, उनकी मृत्यु हो गई है। कई बार वो आपको सपने में दिख रहे हैं, तो इसका मतलब है, और अगर दिखे तो चुपचाप खड़े दिखे तो उनके मतलब है कि उनका इच्छा अधूरी है, उनको आप इच्छा को पूरी करनी चाहिए। सपने में मृत अगर व्यक्ति रोते हुए दिखता है तो फिर हो सकता है वो आपसे नाराज है, ये अशुभता का संकेत है। इसका मतलब है जीवन में कोई परेशानी आने वाली है। सपने में अगर आप अपने घर के मृत लोगों को बार-बार देखते हैं तो वो इसका मतलब है अच्छा होता है, वो आपका मार्गदर्शन कर रहे हैं, इसलिए आपके लिए ये शुभ संकेत है। लेकिन अगर किसी मृत व्यक्ति को आप बीमार देखते हैं तो घर में बीमारी आने वाली है, किसी का स्वास्थ्य गड़बड़ होने वाला है, इसलिए सावधान रहें। अगर मृत व्यक्ति से आपको कुछ पैसे मिलते हैं तो इसका मतलब है जल्द ही आपके जीवन में कुछ अच्छा होगा, धन लाभ होगा, आपका बिजनेस अच्छा चलेगा, नौकरी में तरक्की होगी। और अगर सपने में मृत परिजन को आप जिंदा देखते हैं तब, तब जीवन में ऐसे व्यक्ति आएंगे जो आपको सही मार्ग पर ले जाएंगे। अगर सपने में कोई महिला को मरा हुआ, महिला मतलब आपके घर की कोई लेडी है जो मर चुकी हैं, उनको देखते हैं चुपचाप, वो अगर बैठी भी हैं तो इसका मतलब है कि उनकी कोई अधूरी इच्छा है, वो आपके माध्यम से पूरी करवाना चाहती हैं। अगर आप उनको गुस्से में देखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि जीवन में परेशानी आ सकती है, तो उनके निमित्त दान पुण्य करें, गरीबों को खाना बांटें।
अगर हंसते हुए देखते हैं मृत व्यक्ति को, वो स्वस्थ है, तो इसका भी अर्थ होता है कि हमारे पूर्वज किसी अच्छे स्थान पे हैं और आपके भी जीवन में अच्छी चीज़ें होने वाली, इसलिए वो प्रसन्न हैं। अगर बार बार सपने में आपको मृत परिजन दिखें तो शिव जी की पूजा जरूर करें। शिवलिंग पर एक लोटा जल में कुशा घास डालकर अर्पित कर दें तो जीवन की परेशानी समाप्त हो जाएगी, मृत परिजन को संतुष्टि मिलेगी। अगर सपने में मृत परिजन बीमार दिख दिख रहे हैं तो उनकी आत्मा को शांति के लिए आपको प्रार्थना करना चाहिए। और अगर स्वर्ग वासी जो व्यक्ति है उनकी आत्मा आपको शांत लग रही है तो आपका सुख संपत्ति बढ़ेगा। तो सपने के माध्यम से वो हमें बताते हैं कि आपके जीवन में क्या होगा। लेकिन स्वप्न के माध्यम से एक ये भी चीज़ होता है कि अगर वो उदास दिखाई दे, प्रसन्नता नहीं है, तो फिर कुछ ना कुछ हमें उनके निमित्त।
दान जरूर करना चाहिए। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।